हाई आपके लिए अच्छी सी रेसिपी लेकर आए हैं बालों के लिए तो बालों के लिए तेल कैसे हम बनाते हैं हम आपको यह बताएंगे इसमें कि इस टाइम बर्साथ का मोसम है तो बाल बहुत ही जड़ते हैं बाल ना जड़ें इसके लिए एक हम तेल बनाके हम खुद लगाते हैं इस तेल को हमारे धर में सभी लगाते हैं इस तेल को तो आज हम वही तेल आपको बताएंगे और आप भी इस तेल को बनाकर इसका फाइदा ले सकते हैं बालों का जढ़ना रोक सकते हैं तो चलिए बनान आपके हैं क्या बोलते हैं यह कमेंट में करके ज़रूर बताईएगा एक करी पत्ता लिया हमें थोड़ी सी तो इन सब चीजों को हम जब एक साथ तेल में पका लेंगे और अच्छे से पक जाएगा तिस सारी चीजे तेल में नरिश्च करती है बालो को जढ़ने से रोकती है इसमें iron folic acid होता है बहुत सारे तत्तों होते हैं प्रोटीन विटामिन्स मिनरल्स और करी पत्ता तो गुड़ों की खान है यह बालों को जढ़ने जढ़ने तथा आखों की रोशनी में भी बहुत ही फायदे मंद है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस तेल को मैंने पैन चला दिया है मैं प्रण में थोड़ा सा नारियल तेल डालेंगे उन्हां नैरियल तेल लिया है आपको जितना भी बनाना हो इस इसाब से बना सकते हैं तो आप चाहें तो कराई भी ले सकते हैं iron वाली हम यह करी पत्ता की दंठल सहीर डाल देंगे मेथि डाल देंगे पकाएंगे लोग फ्लेम पर प्रेंट्स आपकड़ से साउधानी से पकाईएगा तेल क्योंकि यह हरा होता पत्ता तो इससे जो है तेल में छीटे आते हैं कि देखिए मेथी दाने पक गये अच्छी तरह से थोड़े काले हो रहा है तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे बंद करने के बाद थंडा हो जाएगा थोड़ा सा चान लेंगे इसे अच्छानने के बाद एक कंटेनर भर के रख देंगे ऐसे हथे में दो बार जरूर हुआ एक घंटे पहले लगा लें बाल दोने से या रात को लगाने रात को लगाने से और भी बढ़ियां रहेगा बालों को कि फ्लेंट थंडा हो गया चलिए चान लेते हैं प्रेंस यह देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है तो आप भी इस तेल को जरूर बनाईएगा जो चीज दिख रहा है वही बनेगा और बालों में आप देखेगा बाल जढ़ना बंद हो जाएगा अब बाल की ग्रोध भी अच्छी हो जाएगी तो आप इसे जरूर से ट्राइग कीजेगा अपने फैमिली फ्रेंड में इस वीडियो को जरूर सेर कीजेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर नए है तो चैनल को अँ़ जरूर साहिए दो में औरूर अफ्रोध दोओ टो में जरूम शायाम आपको बाल कीजेजु आपको ज्सक्राइब में